नए साल को शांदार बनाने के लिए ग्रह शांती के लिए करे उपाई अगर आप अपने नए साल को शांदार और भाग्य शाली बनाना चाहते हैं तो आपको ग्रह शांती के उपाई जरूर करने चाहिए जोतिश विग्यान के मुताबिक ग्रहों की चाल का प्रभाव हमारे जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से पढ़ता है ऐसे में यदी ग्रहों की चाल शुब होती है तो जातकों को उसके शुब परिनाम और अशुब होती है तो अशुब फलों की प्राप्ति होती है जो तिस शास्त्र में नौ ग्रहों की शांती के उपाय बताए गए हैं जो इस प्रकार हैं कुंडली में सूर्य देव ऐसे होंगे मजबूत सूर्य देव की शुभता बढ़ाने और उनकी नाराज की दूर करने के लिए कभी भी जूट न बोले इस उपाय को करने से सूर्य से संबंधी दोश दूर हो जाएगा और उनकी शुपफल मिलने प्रारम्ध हो जाएंगे ध्यान रहे यदि आप जूब बोलते हैं जो की अस्तित्व में नहीं है तो उस परिस्तिती में आपकी कुंडली से जुड़े सूर्य को उसका अस्तित्व पैदा करना पड़ेगा ऐसे में सूर्य का काम बढ़ जाएगा और आपके संकट कम होने के बजाए बढ़ जाएंगे चंद्रग्रह की शांती के लिए करें ये विशेश उपाई चंद्रदेव की शुभता पाने और उनसे जुड़े दोश दूर करने के लिए जितना ज्यादा हो सके साफ सफाई पर ध्यान दे न सिर्फ अपने आसपास की साफ सफाई रखें बलकि स्वयम भी साफ सुत्रे रहें और स्वच कपड़े पहने इस उपाई से निश्चत रूप से चंद्रदेव की खृपा मिलने लगेगी माता जी की सेवा करने से भी चंद्रग्रह मजबूत होता है सबसे पहले आप अपने बड़े बुजूर की सेवा करना प्रारंब कर दे साथ ही कुत्ते को मीठी रोटी खिलाएं इस उपाई से निश्चत रूप से सकारात्मक परिनाम देखने को मिलेंगे Powered by Arthros Clinic A dedicated center for arthroscopy and sports injuries